तो हेलो गाइस, मैं हूं SWAYAM JHA, आप देख रहे हैं ONE MAN DUDE। तो कल मेरा एक नया ट्रैक रिलीज़ होने वाला है, ये भी एक फ्री स्टाइल बीट है रेट्रो बीट्स की तरह। तो स्टे ट्यून्ड। और आज इस लेक्चर में आपको बताने जा रहा हूँ REVERB क्या होता है, उससे पहले मिक्सर में कैसे REVERB लगाते हैं, मिक्सर क्या होता है, उसके लेक्चर, उस लेक्चर की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। इस वीडियो में आपको बता दूं REVERB क्या होता है, REVERB FL STUDIO में कैसे लगाते हैं। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट के बिना वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ REVERB क्या होता है। उसके लिए मैं एक, अ, पिक खोल लेता हूँ। ये आप देख सकते हैं, ये मैंने एक पिक खोली है, इसमें आप देख सकते हैं ये है वोकलिस्ट। वोकलिस्ट जैसे हम जानते हैं सिंगर जो वोकल्स देता है, जो गाना या जो भी कहें गाता है, बोलता है। और ये हमारा माइक्रोफोन, अ, ये डिस्टेंस, हम जो भी बोलते हैं वो दो, दो तरीके के आवाज़ों में जाता है, एक ड्राई एक वेट। वेट क्या होता है, ड्राई क्या होता है, अभी बता देता हूँ। ये हमने, हम वोकलिस्ट ने गाया, अब वोकलिस्ट ने जो माइक से डायरेक्ट बोला, जो एक, अ, आप अगर आप इतना साइंस पढ़ते हैं तो आप इतना जानते होंगे कि, अ, laws of reflection of light और laws of reflection of sound same होते हैं। मतलब जैसे लाइट रिफ्लेक्ट करती है वैसे साउंड भी रिफ्लेक्ट करता है एक जगह से दूसरी जगह, दीवारों टू दीवारों। तो जो वोकलिस्ट ने गाया, यहाँ आप देख सकते हैं इस जगह जैसे वोकलिस्ट ने गाया वो माइक में डायरेक्ट गया, ये हमारा माइक, इस माइक में डायरेक्ट गया। अब माइक ने उसको ड्राई वोकल्स की तरह एकदम प्योर फॉर्म में वो हमारी साउंड आ गई। उसके साथ में वो तो गई डायरेक्ट, वो तो एकदम लो नॉइस, लेस नॉइस, एकदम हंड्रेड परसेंट एकदम प्योर वोकल्स आप उसको कह सकते हैं ड्राई नॉइस। अब वो तो गई, अब साथ में उसके साथ वो भी चली गई थोड़ा, अ, जितने दीवार हैं दीवारों से टकरा के, जैसा मैंने बोला साउंड रिफ्लेक्ट करती है, ड्राई के साथ ऊपर से आप यहाँ से देख सकते हैं, यहाँ से कैसे साउंड ऊपर जा रही है, ऊपर से फिर रिफ्लेक्ट होके वहाँ से माइक पे पहुँच रही है। यहाँ आप देख सकते हैं नीचे जा रही है, नीचे से रिफ्लेक्ट होके पहुँच रही है माइक में। आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ से रिफ्लेक्ट होके माइक में पहुँची, ऐसे टकरा टकरा के इधर से उधर करके जो पहुँची, ये जो साउंड होती है इसको वेट साउंड कहते हैं। REVERB क्या करता है, हम ड्राई साउंड और वेट साउंड उसको मिक्स करके एक अच्छा इन्हेंस वोकल प्रोसेस कर सकते हैं। तो अगर हम वेट साउंड को थोड़ा एडजस्ट करें, ड्राई साउंड को थोड़ा एडजस्ट करें, साथ में उनको बैलेंस करें, तो एक अच्छा हम वोकल प्रोसेस कर सकते हैं। तो अब बात कर लेते हैं, जैसा कि मैंने एक बार मेरे पिछले लेक्चर में बताया था अकॉस्टिक ट्रीटमेंट्स के बारे में, जो अकॉस्टिक पैनल्स होते हैं वो काम क्या करते हैं, वो यही तो काम करते हैं। ये आपकी दीवारें, इन दीवारों पे आपने यहाँ पर अकॉस्टिक ट्रीटमेंट्स लगा दिए, इन जगहों पर जो पर्पल से मार्क कर रहा हूँ वहाँ पर आप अकॉस्टिक ट्रीटमेंट्स लगा दिया आपने। यहाँ से रिफ्लेक्ट हुई इस जगह पर, आपने अब अकॉस्टिक ट्रीटमेंट लगाया, अब अकॉस्टिक पैनल उस साउंड को अब्जॉर्ब कर लेगा, इस जगह पर उस साउंड को अब्जॉर्ब कर लेगा। सेम एज here, इधर भी साउंड को अब्जॉर्ब कर लिया, इधर भी साउंड को अब्जॉर्ब कर लिया। तो आपका सिर्फ ड्राई वोकल्स आएंगे, और ड्राई वोकल्स को एडिट करना और उसको में REVERB प्लगइन्स ऐड करना काफ़ी अच्छा और अच्छा आपको साउंड करेगा और नॉइज़ भी नहीं आएगी ज़्यादा। तो इस तरीके से आप ऐसे पैनल्स लगा के काम करते हैं और ये पैनल्स का काम भी होता है। तो अब मैं बता देता हूँ FL STUDIO में कैसे REVERB ऐड करें। तो उसके लिए आ जाते हैं फटाफट से FL STUDIO में। तो हम, हमने पहले से एक ये सैम्पल रिकॉर्डिंग रिकॉर्ड करके रखी है, मैं आपको फटाफट से सुना देता हूँ। I am Swayam Jha and this is a sample recording for vocals. For better understanding again, I am Swayam Jha and this is a sample recording for vocals. ये आप देख सकते हैं ये एकदम प्योर साउंड है, बिल्कुल ड्राई, पूरे अकॉस्टिक ट्रीटमेंट के स्टूडियो में एकदम रिकॉर्ड हुई साउंड, एकदम dry, less noise, I think no noise sound है ये, एकदम ड्राई। अब हम इसमें वोकल में हम ऐड करेंगे REVERB थोड़ा। <clears throat> uh, तो REVERB ऐड करने के लिए uh, जैसा कि मैंने पहले बताया हुआ है इससे पिछले लेक्चर में मिक्सर के, आपको इसको सिलेक्ट करना है। इसको जैसे आप किसी भी चैनल में ट्रैक में डाल दीजिए, यहाँ आपने ट्रैक वन सिलेक्ट किया, मिक्सर में आप हाँ आ गए, मिक्सर में आके आप देख सकते हैं ट्रैक वन सिलेक्टेड है। अ, अब हम यहाँ पर आके स्लॉट वन में फ्रूटी REVERB टू, मैं वापस रिपीट कर देता हूँ जो इधर है फ्रूटी REVERB टू, इसको आपको क्लिक करना है। ये हमारा आ गया REVERB का प्लगइन। अब आप सुन सकते हैं हमारी साउंड कैसी हो चुकी है। I am Swayam Jha and this is a sample recording for vocals. तो आप देख सकते हैं ये साउंड कैसी हो गई है, क्योंकि इसमें वेट काफ़ी एडजस्ट कर दिए हैं और थोड़े से ड्राई। अगर मैं इसको कर दूं प्रीसेट में जाके वेन्यू, अब आप सुने, I am Swayam Jha and this is a sample recording for vocals. तो फटाफट से अब सारे ऑप्शंस कवर कर लेता हूँ मैं, डिफ़ॉल्ट कर देता हूँ। प्रीसेट्स, प्रीसेट्स आप जानते होंगे, अलग-अलग शेप्स वगैरह हैं, अ, इसको डिफ़ॉल्ट रखते हैं। आपको एक बैलेंस बनाना पड़ेगा ये ड्राई साउंड और ये वेट साउंड के बीच में, ताकि, अ, एक अच्छा ऑडियो प्रोसेस कर पाएँ आप। अ, यार वेट इन सब के बीच में एक बैलेंस अच्छा सा बना देते हैं। आप यहाँ आप समझ गए वेल बैलेंस बनाना है। अब बात कर लेते हैं नेक्स्ट ऑप्शन क्या है। नेक्स्ट ऑप्शन मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। इसको आप बढ़ाइए तो साइज़ बढ़ता है, आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से साइज़। उसके बाद आप ये देख सकते हैं, ये होता है मोड की डेप्थ कितनी होती है, आपकी जो वोकल्स हैं उसकी डेप्थ ये बढ़ा देगा। उसके बाद आप ये स्पीड, स्पीड वगैरह तो आप जानते ही होंगे, ये आप देख सकते हैं। इसको आप कम करेंगे तो वो रूम के जो कोने हैं वो कम हो जाएंगे। और, और आप ट्राई कीजिए सर्कल रूम ही लीजिए, क्योंकि सर्कल रूम में, अ, REVERB काफ़ी अच्छा ऐड होता है। मुझे तो, मैं हमेशा वेन्यू का ये शेप प्रेफर करता हूँ, ये मुझे काफ़ी अच्छा और इवन लगता है। तो आप देखिए एडजस्ट करके एक बैलेंस बना लीजिए। और अब मैं आपको बता देता हूँ ऑटोमेट कैसे करें। आप वैसे जानते हैं ये नॉब है तो automation will always be there. Knob है, क्रिएट ऑटोमेशन क्लिप, आप देख सकते हैं। अब ऑटोमेशन क्लिप तो बन गई होगी, आप देख सकते हैं। तो एक बार हटा देते हैं इसको। तो कुछ इस तरीके से REVERB ऐड करते थे। एक बार मैं आपको with reverb and without reverb सुना देता हूँ। आप इधर से REVERB की अमाउंट कम कर सकते हैं, ज़्यादा कर सकते हैं, ऑफ ऑन, कम ज़्यादा अमाउंट, इसको रीसेट कर देते हैं। अब, अ, एक बार मैं आपको with reverb and without reverb सुना देता हूँ। तो सबसे पहले कर देते हैं with reverb. I am Swayam Jha and this is a sample recording for vocals. I am Swayam Jha and this is a sample recording for vocals. तो so you can see there that was the original vocals, uh, without any plugins. Uh, plugins में हमने REVERB लगाया था। अब हम, uh, ओरिजिनल जो हमारा नो प्रोसेस था, वोकल था उसको एक बार सुन लेते हैं विदाउट REVERB. ऑफ कर देता हूँ मैं। I am Swayam Jha and this is a sample recording for vocals. I am Swayam Jha and this is a sample recording for vocals.
So that was our original vocals. तो अब हम बात कर लेते हैं REVERB लगाने का एक और तरीका। ये मुझे तो नहीं लगता कोई म्यूजिशियन यूज़ करता होगा, सब ये जो मैंने आपको फर्स्ट ट्रिक बताई है ये यूज़ करते होंगे। और फिर भी मैं आपको बता देता हूँ। इस पर आप जाइए एडिट सैम्पल, उसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं नॉइस रिडक्शन की मैंने जो वीडियो डाली थी, जैसा आप देख सकते हैं यहाँ पर नॉइस प्रोफाइल के जस्ट इधर डायगोनल में फर्स्ट ऑप्शन REVERB आप देख सकते हैं। आप इधर में जाइए, कम ज़्यादा वेट ड्राई, इसमें ज़्यादा एडजस्टमेंट्स नहीं है तो मैं ज़्यादा यूज़ नहीं करता। फिर एक्सेप्ट कर दिया, ये आपकी बन गई।
I am Swayam Jha and this is a sample recording for vocals.
इसकी REVERB मुझे उतनी अच्छी लगती नहीं है क्योंकि ये एक ऐसा ही प्रीसेट टाइप का लगता है मुझे, उतनी इसकी REVERB अच्छी लगती नहीं है क्योंकि इसमें ऑप्शंस नहीं है और हम उतना बैलेंस नहीं कर पाते हैं ड्राई और वेट को। फिर भी आपको और फिर यहाँ से आप ड्रैग करके देख सकते हैं। अब मैं आपको डिफरेंस बता देता हूँ दोनों REVERB में। इसको एक बार ऑन कर देते हैं। सबसे पहले हम सुन लेते हैं ये फर्स्ट वाला, सॉरी सेकंड वाला।
I am Swayam Jha and this is a sample recording for vocals.
अब अब सुन लेते हैं फर्स्ट वाला।
I am Swayam Jha and this is a sample recording for vocals.
अ, तो ये आप देख सकते हैं, आपको जो ऑप्शन अच्छा लग रहा है, जो भी अच्छा लग रहा है आप वो यूज़ कीजिए। अ, ये तो मैंने बेसिक से अ, किया है, ज़्यादा वोकल को REVERB में छेड़खानी नहीं की, REVERB से खेला नहीं है, तो बस ये बेसिक्स था। और मैंने REVERB ऐड किए, बस थोड़ा सा किया, ड्राइवर को ज़्यादा एडजस्ट नहीं किया। आप टाइम दीजिए, ड्राइवर को एडजस्ट कीजिए। REVERB एक अच्छा वोकल को अपलिफ्ट करता है किसी भी बीट के लिए। अगर आपकी वोकल काफ़ी ज़्यादा कम साउंड है तो REVERB उसको एक अपलिफ्ट अच्छा दे सकता है। अ, तो आज की वीडियो बस इतनी ही थी। स्टे ट्यून्ड क्योंकि मेरा नया बीट आने वाला है, उसमें आप देख सकते हैं मैंने इंस्ट्रूमेंट्स में भी REVERB दिया हुआ है, उसको आप देख के सीख सकते हैं। और मेरा पिछला बीट रेट्रो बैट्स, वो आप आ, मेरे चैनल में जाके चेकआउट ज़रूर कीजिएगा, वो भी मेरा ओरिजिनल है। आ, उसके बाद अब आ, आज की वीडियो बस इतनी ही थी। अगर आपको कोई डाउट है तो कमेंट कीजिए, मैं 24 आवर में ट्राई करूँगा आंसर करने का। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए। और अगर आपको ऐसे लेक्चर्स और चाहिए और आपको और सीखना है अगर म्यूज़िक में, तो ज़रूर से ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं। मैं हूं Swayam Jha, one man dude से। Now I am gonna signing out. नमस्ते।